हाय एवरीवन, hashing के इस सीरीज़ में मैं प्रिंस आप लोगों का वेलकम करता हूँ। बहुत दिनों से दिमाग में चल रहा है यार ये hashing क्या होता है, अपन ऑलवेज बहुत जगह पे ये पढ़ते हैं कि hashing बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, लेकिन हम लोग आज तक कभी उसको ढंग से समझ नहीं पाए ना उसको प्रैक्टिस कर पाए। बहुत बार समझ भी गए लेकिन प्रैक्टिस नहीं हो पाया line by line structured way में, ताकि वो चीज़ अच्छे से ग्रास्प हो पाए, ठीक है। तो आज अपन जो इस सीरीज़ में अब जो सीरीज़ को लेकर चलेंगे, अब hashing के ऊपर स्टार्ट करेंगे एंड देखेंगे कि पूरी की पूरी hashing के सवाल को कैसे सॉल्व करते हैं। उससे पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि मेरे चैनल पे एक hashing का Playlist है, ठीक है, जिसमें कि मैंने hashing पहले पढ़ा रखा है, बहुत सारे वीडियोस के सीरीज़ में कहीं पढ़ाया हुआ था, तो उसको मैंने एक जगह पे कहते हैं ना रख दिया है। मैं जब पुराने कोई सीरीज़ को कंप्लीट कर रहा था तो उस दौरान hashing मैंने पढ़ाई थी, ठीक है। तो आप इस आप इस दोनों वीडियो से ज़रूर देखना, उसके बाद यहाँ से स्टार्ट करना, बिकॉज ये जो वीडियो अपलोड होगा वो थर्ड नंबर पे होगा इस Playlist में, ठीक है। आई होप को आपको चीज़ समझ में आ गई होगी कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। अब जो है अपन स्टार्ट करते हैं hashing, लेकिन उससे पहले again thanks to Unacademy for sponsoring this video. Unacademy में फोर्थ मार्च को एक बैच स्टार्ट हो रहा है जो कि intermediate to expert coder within ten month इस नाम से जो बैच स्टार्ट हो रहा है, जो कि अगर आप इंटरमीडिएट लेवल के कोडर हैं और एक्सपर्ट बनना चाहते हैं तो इस बैच में काफ़ी सारी चीज़ें कवर करवाई जा रही है। S T L, container, list, vector, merge sort algorithm, sorting algorithm and lots of thing cover किए जा रहे हैं। आप इस बैच को आप इसमें इनरोल कर सकते हैं, सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। अगर आप Unacademy में सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो एक Hello World नाम का कूपन कोड दिया हुआ है मुझे, आप उसको अप्लाई करके टेन परसेंट डिस्काउंट भी ग्रास्प कर सकते हैं। ये बैच उन लोगों के लिए बहुत ही इफेक्टिव निकलने वाला है जो लोग की कोडिंग लेवल इंटरमीडिएट लेवल पे है और वो चाहते हैं कि मैं और प्रो बनूँ कोडिंग्स में और प्रो बनूँ क्वेश्चन सॉल्विंग स्किल्स में। तो ये पूरा का पूरा कंप्लीट शेड्यूल आपको दिया हुआ है, आप यहाँ पे लिंक में जाके देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, कोड भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप यहाँ से अप्लाई भी कर सकते हैं कि डेट वाइज पूरा शेड्यूल दिया हुआ है कि आपको कब डाउट सॉल्व किया जाएगा, कब आपको बाइनरी सर्च ट्री पढ़ाया जाएगा एंड ऑल ऑल सारे Algorithms आपको डिटेल यहाँ पे कवर किए हुए हैं। आप एक बार ज़रूर इसे चेक चेक करें एंड uh, देखें अगर आपको ये चीज़ अच्छी लग रही है तो। नाउ बैक टू वीडियो, अब अपन सॉल्व करते हैं hashing. Hashing क्या है? अब देखो, इस वीडियो को देखने से पहले मैं ये थोड़ा एज्यूम करके चल रहा हूँ कि दो वीडियो जो मैंने Playlist में अपलोड अपडेट की है आपने उसे देख रखा होगा। देख लो, पंद्रह या दस दस मिनट की वीडियोस है, बहुत ज़्यादा नहीं है, देख लोगे तो hashing बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगी। एंड अपन का सबसे मेन फोकस है इस पूरे सीरीज़ में hashing की Playlist में कि आपको hashing के सवाल हो जाने चाहिए, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, ठीक। अब देखो hashing इंपॉर्टेंट क्यों है, मैं ये मान के चल रहा हूँ कि आपने दो वीडियोस देख रखे हैं, ठीक है। अब मैं आगे बढ़ रहा हूँ। Hashing में सबसे इंपॉर्टेंट जो हम लोग जो टर्म रखते हैं, जो सबसे इम्पॉर्टेंट ध्यान रखते हैं कि सर्च, इंसर्ट और डिलीट, ये जो तीन ऑपरेशन है वो O of one time complexity में होना चाहिए। अब इसके पीछे का क्या मतलब है, देखो लेट सपोज आपके पास फ़ोन नंबर दिए हुए हैं और हर फ़ोन नंबर के करस्पॉन्डिंग में उस पर्सन का डिटेल दिया हुआ है। अगर आपको कहा जाए कि आप फ़ोन नंबर दिया हुआ है, आप बस फाइंड करो कि वो फ़ोन नंबर डिक्शनरी में अवेलेबल है कि नहीं, अगर अवेलेबल है तो उसके करस्पॉन्डिंग जो भी डिटेल है पर्सन का आप उसे दे दो, ठीक है, उसके बारे में बता दो। तो अब जो है अगर अपन hashing अप्लाई करते हैं तो इसका सबसे बड़ा बेनिफिट क्या है कि हम लोग सर्च किसमें कितना टाइम में हो रहा है, ओ ऑफ वन कॉम्प्लेक्सिटी में, ठीक है। इट मीन्स कि सिंगल यूनिट ऑफ टाइम लग रहा है। अब हम लोगों को कोई भी फ़ोन नंबर दिया हुआ है, हम लोगों ने तुरंत भर में hashing hash table से फाइंड कर लिया, देख लिया कि वो फ़ोन नंबर अवेलेबल है कि नहीं। अगर फ़ोन नंबर अवेलेबल है तो उसके करस्पॉन्डिंग जो वैल्यू है, इट मीन्स कि जो डिटेल्स है वो हम लोग को मिल जाता है। लेट सपोज हम लोग को फ़ोन नंबर इंसर्ट करना है, ठीक है, hash table में, तो हम लोग देखेंगे सबसे पहले सर्च ऑपरेशन से, जो कि O of one time complexity का है, कि आ, वो फ़ोन नंबर अवेलेबल है कि नहीं। अगर अवेलेबल है तो उसका करस्पॉन्डिंग जो डेटा होगा हम लोग रिटर्न कर देंगे। अगर हम लोग फिर भी उसमें इंसर्ट करते हैं तो जो पुराना डेटा है उस फ़ोन नंबर के करस्पॉन्डिंग वो ओवर राइट हो जाएगा, ठीक है। अगर हमें डिलीट भी करना है तो देखेंगे कि वो फ़ोन नंबर अवेलेबल है कि नहीं, अगर अवेलेबल है तो हम लोग डिलीट भी कर देंगे। इट्स सो सिंपल. मतलब hashing जो है वाकई में इतना इम्पॉर्टेंट है कि वो काफ़ी सारे चीज़ों को बीट कर देता है। जितने भी बहुत सारे Data structure ऐसे हैं लाइक एरे, linked list, वो उन का मतलब मैक्स इन सारे ऑपरेशंस में काफ़ी सारे चीज़ों में काफ़ी सारे Data structure को पीछे छोड़ देता है। दैट्स वाई hashing पे मैं इतना ज़्यादा फोर्स कर रहा हूँ कि आप इसको पूरे Playlist में बने रहो एंड आपको बहुत कुछ समझ में आएगा। देखो बहुत जगह पे ना hashing यूज़फुल नहीं भी है। लेट सपोज अगर हम लोग को कहा जाए कि कोई सॉर्टेड मैनर में डेटा रखो, देखो ये जो पीपीटी चल रहा है ना, मतलब कि इसका ऐसा नहीं कि बहुत बड़ा रोल है, बस मैं अपने पॉइंट के लिए ये मैं पीपीटी चला रहा हूँ, ठीक है। अब hashing जो है, अगर आपको कह दिया जाए कि आप उसमें सॉर्टेड वे में डेटा को रखो, ठीक है, तो सॉर्टेड वे में डेटा को रखना बहुत मुश्किल है hashing के केस में, ठीक, बिकॉज उसमें हर कुछ रैंडम मैनर में होता है, ठीक है। अगर आपको कहा जाए कि कोई क्लोजेस्ट वैल्यू निकालो, इट मीन्स व्हाट कि आप ऐसा फ़ोन नंबर फाइंड करो या ऐसा की फाइंड करो, इसमें बेसिकली की वैल्यू की बात कर रहे हैं, ऐसा की फाइंड करो, अगर वो की प्रेजेंट नहीं होता तो उसके आसपास का कोई नंबर फाइंड करके बता दो, तो इस केस में भी hashing पीछे छूट जाता है, ठीक है। इस केस में अपना जैसे कि एवीएल ट्री हो गया, रेड ब्लैक ट्री हो गया, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें ज़्यादा इफेक्टिव निकलती हैं। तो अपन अब जो है ये तो समझ में आई कि hashing कहाँ इस यूज़फुल है और कहाँ यूज़फुल नहीं है। अब हम लोग देखते हैं कि hashing का एप्लीकेशन क्या है। वो आप सोच रहे होगे यार प्रिंस भाई कुछ ज़्यादा ही थ्योरी पढ़ा रहा है, पता नहीं क्यों। मैं बता रहा हूँ अभी ना आपको फ्रस्ट्रेशन आएगा इस सीरीज़ में, पक्का फ्रस्ट्रेशन आएगा, हर किसी को आता है।
कि यार चल क्या रहा है, कोड कराओ, कोड करना है हमें, थ्योरी नहीं पढ़ना है। बट जब अभी पूरी थ्योरीज ख़त्म करोगे ना, फिर आप एट इन रिलेट कर पाओगे कि कितना बेटर था ये चीज़, ठीक है। अब मैं बात करूँ hashing का एप्लीकेशन लाइक डिक्शनरीज। अगर आपके पास कहा जाए बहुत सारा यूज़फुल वर्ड्स का कलेक्शन है, ठीक है। अब जो है देखो hashing का ना इस पूरे आईटी इंडस्ट्री में, computer इंडस्ट्री में hashing हर जगह इंप्लीमेंट हो रहा है। कितने सारे टॉप के एमएनसीज, मतलब कि एरे के बाद अगर कोई सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला Data structure है तो वो hashing है। क्यों? बिकॉज उसके सबसे ज़्यादा कम यूनिट ऑफ टाइम लगने के कारण O of one is literally much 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 better than O of N and O of log N, ठीक है। ये आपको समझ में आ रहा होगा, दैट्स वाई hashing इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कैसे होता है, क्या होता है, अपन आगे डिटेल में डिस्कस करेंगे। डजेंट मीन कि आपको मैं सब कुछ अभी समझा रहा हूँ, अब बस समझते जाओ। डिक्शनरी में कैसे यूज़ कर रहे हैं। लेट सपोज बहुत सारे अच्छे वर्ड्स का कलेक्शन दिया हुआ है, ठीक है। अगर आपको फाइंड करना है कि कोई पार्टिकुलर वर्ड प्रिंस, प्रिंस का मतलब क्या होता है, ठीक है। तो प्रिंस का मतलब क्या होता है, ये hash table में हम लोग क्विकली सर्च कर सकते हैं कि प्रिंस अवेलेबल है कि नहीं उस सेट ऑफ कीज़ में। अवेलेबल है तो नहीं, चेक करने में कितना लग रहा है, O of one, it's very good, तो बहुत इफेक्टिव निकलता है। दूसरा क्या है, क्रिप्टोग्राफी। अब देखो लेट सपोज अगर इन जनरल जितनी वेबसाइट्स होती हैं, हम लोग जब भी कोई पासवर्ड लॉगिन करते हैं या साइन अप करते हैं, तो पासवर्ड जो सेव होता है उनके डेटाबेस में, वो कभी भी प्लेन पासवर्ड सेव नहीं होता है, वो हमेशा उसको एक ट्रांसफॉर्म कर दिया जाता है hash कोड में, ठीक है। मतलब कि कोई एक फंक्शन होता है, उस पर अपन पासवर्ड डालते हैं और वो एक hash कोड जनरेट करता है और उसको अपन उस hash वैल्यूज़ को hash table में स्टोर करते हैं। इसका ये फ़ायदा होता है कि डेटा स्टील अगर कुछ होता है तो पासवर्ड हमारा सेफ रहेगा, जो अकाउंट है वो सेफ रहेगा। अब देखो लेट सपोज हमने एक पासवर्ड इंटर किया, अगर हम लोग उस पूरे hash वैल्यूज़ को अगर एरे में रखेंगे तो हम लोग को ओ ऑफ एन टाइम लग जाएगा खोजने में, तो यूज़र लॉगिन करने में काफ़ी टाइम लग जाएगा। तो हम लोग hash यूज़ करते हैं, hash table यूज़ करते हैं। बेसिकली hash table क्या है, O of one time complexity लग रहा है, पासवर्ड अगर मैच कर गया hash से तो इट्स फाइन, नहीं किया तो अगेन मतलब कि पासवर्ड एरर आ जाएगा। तीसरा क्या है, कैचेस। कैचेस मतलब क्या हुआ, हम लोग जब भी कोई वेबसाइट पे सर्च करते हैं, जब भी कोई यूआरएल पे सर्च करते हैं, तो कुछ ना कुछ लोकल डेटा स्टोरेज होता है वेबसाइट का, ठीक है, वो कि कैश में स्टोर रह जाता है। अब देखो, अब यहाँ पे जो की है वो यूआरएल है और जो लोकल डेटा है वो तुम्हारा वैल्यूज़ हो गया। इट मीन्स कि हर एक की के अकॉर्डिंग, हर एक यूआरएल के अकॉर्डिंग कुछ ना कुछ लोकल डेटा स्टोर रहता है हर वेबसाइट। अब जब भी बहुत बार खुद में नोटिस करते हो कि वेबसाइट जहाँ खोलते हो, बंद करके जाते हो, वापस वहीं से खुलता है और वही सारे डेटा लोड रहते हैं, तो वो डेटा बेसिकली कैश में स्टोर हो जाता है, ठीक है। इट मीन्स कि यहाँ पे भी हम लोग पेयरिंग कर रहे हैं, यहाँ पे भी डेटा की और वैल्यू में स्टोर कर रहे हैं, राइट।
चौथा है symbol table in compiler and interpreter. अब देखो जब भी अपन कोड लिखते हैं, ठीक है, तो जब कंपाइलर इंटरप्रेट करता है, लाइक इस कोलोन का मतलब क्या है, वाइल कीवर्ड का मतलब क्या है, फॉर का मतलब क्या है, तो अपने सिंबल टेबल में मैच करता है। अब ये तो चेक नहीं करेगा ना कि for line by line O of N time ले लेगा एरे में अगर अपन रखेंगे तो, तो अपन hash यूज़ करते हैं। ओ ऑफ वन टाइम लग रहा है, फॉर का मतलब क्या है और फॉर को कैसे रखना है, यहाँ भी hashing बहुत यूज़फुल है। राउटर, राउटर कैसे यूज़फुल है भाई, देखो जैसे कि अब हम बात करते हैं कि एक राउटर से मान लो बहुत सारे कंप्यूटर्स कनेक्टेड है, ठीक है। अब जो है हमको फाइंड करना है कि किसी भी जो आई, अब हमारे पास लिस्ट ऑफ आईपी एड्रेस है, अब हर आईपी एड्रेस के रिगार्डिंग हर computer का मैक एड्रेस जुड़ा हुआ होगा, ठीक है। लेट सपोज हमें कोई पार्टिकुलर आईपी एड्रेस का मैक एड्रेस फाइंड करना है, तो हम लोग चेक करेंगे कि वो आईपी एड्रेस कनेक्टेड है कि नहीं, कनेक्टेड है तो उसके करस्पॉन्डिंग कौन सा डेटा है हम लोग उसको चेक कर लेंगे। तो इस तरह से hashing का बहुत सारा यूज़ है, ठीक है। ये तो बहुत कम है, रियल लाइफ में बहुत ज़्यादा होता है। अब आते हैं एक सबसे important point, direct access table. ये direct access Table क्या है, देखो अगर एक केस तुम लोग को दिया जाए कि हम लोग को एक नंबर स्टोर करना है, ठीक है। नंबर स्टोर करना है, इसका क्या मतलब है कि लेट सपोज कि तुम्हारे पास कीज़ है जीरो से लेके नाइन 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 तक, इट मीन्स कि थाउजेंड कीज़ हो सकते हैं हमारे पास, ठीक है। थाउजेंड कीज़ हो सकते हैं और हम चाह रहे हैं कि उस थाउजेंड की को हम लोग जैसे कि कोई पार्टिकुलर नंबर ऑफ़ कीज़ जो पॉसिबल कीज़ है वो आउटकम क्या आ सकता है जीरो से लेकर ट्रिपल नाइन तक। हम चाह रहे हैं कि पार्टिकुलर नंबर ऑफ़ कीज़ पे इंसर्शन, डिलीट और सर्च ऑपरेशन लगाएं, वो भी O of one time complexity में। आपको समय दे रहे हैं, आप सोचो कि आप कैसे करोगे। आई होप कुछ तो दिमाग में चला होगा खुराफाती, एज यूजुअल चला ही होगा यार। देखो हम लोग क्या करते हैं ना, हम लोग सोचते हैं कि जैसे कि इंसर्ट टेन, जो एग्जांपल सिचुएशन दिया हुआ है स्क्रीन पे देखो, insert ten, insert twenty, insert one one nine, फिर सर्च करना है, फिर डिलीट करना है। तो हम लोग सोच रहे हैं कि इसको सारा काम ओ ऑफ वन में होना चाहिए, ये कैसे करें। तो इसके लिए अपन एक सिंपल सा काम करते हैं, एक बूलियन एरे मानते हैं जीरो से लेकर ट्रिपल नाइन तक, ठीक है। जीरो से लेकर ट्रिपल नाइन तक अपन अगर अपन बूलियन एरे मानते हैं तो अपन क्या करेंगे, सबको स्टार्टिंग में फॉल्स कर देते हैं। पहला आएगा इंसर्ट टेन, ठीक है, इट मीन्स कि टेंथ वाले इंडेक्स पे अपन क्या करेंगे, टेंथ वाले इंडेक्स पे इसको वन कर देंगे, राइट। फिर आया इंसर्ट ट्वेंटी, तो इंसर्ट करने में कितना समय लगा, इंसर्ट करने में लगा O of one, but obvious है अगर हम लोग किसी एरे में इंसर्ट कर रहे हैं तो ओ ऑफ एन लगता है, सॉरी ओ ऑफ वन लगता है, ठीक है। फिर से इंसर्ट ट्वेंटी की ओ ऑफ वन, फिर इंसर्ट वन ट्रिपल नाइन करते हैं, ठीक है, तो वो भी ओ ऑफ वन, कोई दिक्कत नहीं। सर्च करना है टेन, ठीक है, तो टेंथ वाले इंडेक्स पे गए और चेक किए कि अगर वो ट्रू है इट मीन्स कि उसकी वैल्यू वन है, इट मीन्स कि वो प्रेजेंट है।
फॉल्स है तो प्रेजेंट नहीं है। फिर सर्च करना है twenty, again O of one time complexity. Delete करना है वन ट्रिपल नाइन, तो वन ट्रिपल नाइन को जीरो कर देंगे उस जगह पे जाके। इट मीन्स कि जहाँ ट्रू था उसको फॉल्स कर देंगे। तो ये सारा ऑपरेशन ओ ऑफ वन में हो रहा है। बट आप ये देखो, अगर यहीं पे केस अगर ज़्यादा होता, इट मीन्स कि नंबर ऑफ़ कीज़ की जो साइज़ है वो बहुत बड़ी होती, तो क्या अपन इसको इस तरह के एक टेबल मतलब कि बुलियन एरे का साइज़ बना के कर सकते थे? Let suppose number of keys होता टेन लाख, तो क्या आप बुलियन एरे टेन लाख बनाते हैं या उससे भी ज़्यादा बड़ी नोटिस होती, टेन टू पावर टेन होती, या फिर एक फ़ोन नंबर स्टोर करना होता, तब तो दिक्कत था। तो direct access table का जो सबसे बड़ा लॉस है वो क्या है कि जहाँ पे ये लार्ज वैल्यूज़ को हैंडल नहीं कर पाता है। हमारे पास क्या था कि नंबर ऑफ जो नंबर्स थे इंटर्ड कर रहे थे वो इंडेक्स से मैच जुलता मिलता था, तो अपन उसको एज ए इंडेक्स यूज़ कर लिए। लेट सपोज अगर यही फ़ोन नंबर रहता तब क्या करते अपन, तब तो फंस जाते। फ्लोटिंग पॉइंट नंबर रहता तब भी हम लोग उसको की नहीं बना पाते, या फिर कोई की जो है स्ट्रिंग रहता जैसे कि प्रिंस, राकेश, रोशन, अगर ये सही रहता और उसके कॉरस्पॉन्डिंग कोई डेटा स्टोर रहता, जैसे प्रिंस एक की है, ठीक है, उसके कॉरस्पॉन्डिंग डेटा क्या स्टोर है कि वो झारखंड में रहता है, वो computer साइंस ग्रेजुएट है, वो Hello World चलाता है, तो प्रिंस नाम से काफ़ी सारा डेटा स्टोर है। अब हम क्या चाहते हैं कि जो इंडेक्स रहे वो इंटीग्रल ना रहे, की वाइज रहे, मतलब कुछ ऐसा रहे कि हम नाम से पता कर पाएँ। तो यहाँ पे भी direct access Table काम नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो ये था यहाँ तक की कहानी। वीडियो को आप बंद करते हैं, मतलब वीडियो को आप थोड़ा पॉज करते हैं। नेक्स्ट वीडियोस में अपन hashing स्टार्ट करेंगे और बेहतर तरीके से, और देखेंगे कि कोलिजनिंग क्या होता है, hashing का तरीका क्या है, ये सारी चीज़ें, ठीक है। आई होप इस सीरीज़ में आप फ्रस्ट्रेट हो रहे होंगे, बिकॉज होना लाजमी है। अगर हो रहे हैं तो आप पक्का कुछ ना कुछ सीख रहे होंगे, ठीक है। अगर आपको मेरा वीडियोस अच्छा लगता है या आपको मेरा चैनल अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो एंड ज़्यादा ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करो। तब तक के लिए बाय एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोस में। बने रहना, पेशेंस रखना, छोड़ना मत। बाय।